हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं upcoming Yamaha R one five version five के बारे में। जी दोस्तों, आर वन फाइव की वर्जन फाइव अब इंडियन मार्केट में बहुत जल्द आ सकती है। इसमें क्या क्या चेंज होने वाला है, क्या कुछ नया आने वाला है, ये सारी चीज़ें आपको मैं डिटेल्स में बताने वाला हूँ। I hope दोस्तों ये जो वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग प्लस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। कंपनी क्या क्या चेंजेस करेगी, क्या कुछ नया आएगा, सारी चीज़ें आपको मैं डिटेल्स में बताने वाला हूँ। और आपको पता है दोस्तों, यामाहा एक ऐसा ब्रांड है जो कि अपनी आर वन फाइव को बहुत जल्दी अपडेट ये लोग करते हैं। मतलब ज़्यादा से ज़्यादा तीन साल चलाएंगे। अगर आप हिस्ट्री उठा के देखें तो तीन साल ज़्यादा इन्होंने कंटिन्यू नहीं रखा। तीन साल के बाद, चार साल के बाद ये लोग चेंज कर देते हैं। और आर वन फाइव वर्जन फाइव को भी ऑलमोस्ट तीन, साढ़े तीन, चार साल होने वाले हैं। सो इसमें नए नए चेंजेस आएंगे। आज के इस वीडियो में यही बात करने वाले हैं, क्या नए चेंजेस आपको इस बाइक में मिलने वाले हैं। चलिए फिर दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के चेंजेस के बारे में, इसमें आपको क्या क्या चेंजेस मिलने वाला है। दोस्तों इस बाइक में आपको सबसे पहला जो चेंज मिलने वाला है वो मिलने वाला है दोस्तों इस बाइक के, आपको बता दूं, लुकिंग एंड डिज़ाइन में। देखिए इस बाइक का जो लुक एंड डिज़ाइन है वो आपको अच्छा देखने को मिलता है, but R one five version three, version two या फिर वर्जन फोर आप कोई भी कंपेयर करो, कंपनी ने जब जब आर वन फाइव को अपडेट लाया है तब तक इन्होंने कुछ ना कुछ चेंजेस जरूर लाया है। और जाहिर सी बात है इस बार ही भी कंपनी चेंज लाएगी। अब इस बार लुक एंड डिज़ाइन कैसा हो सकता है? अभी जो आपको लुक एंड डिज़ाइन मिलता है पता है वो कैसा मिलता है? वो ऐसा सेम मिलता है जैसा आपको आर सेवन में मिलता है ना। लेकिन अभी दोस्तों जो लुक एंड डिज़ाइन मिलने वाला है वो आपको मिलने वाला है यामाहा की आर वन एम की तरह। अगर आपने एम नहीं देखी, ओरिजिनल एम मतलब वो थाउजेंड सीसी वाली एम की बात कर रहा हूँ, वैसा लुक एंड डिज़ाइन आपको आर वन फाइव वर्जन फोर में देखने को मिलेगा। ये सबसे पहला अपडेट दोस्तों इस बाइक में होने वाला है जो कि इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो वो होने वाला है दोस्तों इस बाइक के स्पीडोमीटर में। दोस्तों अभी आपको आर वन फाइव वर्जन फोर में फुली आपको जो है डिजिटल मीटर देखने को मिलता है, करेक्ट। बट दोस्तों अब वो टाइम आ चुका है कि कंपनी इसमें टी एफ टी डिस्प्ले आपको ऑफर करे। तो फाइनली दोस्तों जो टी एफ टी डिस्प्ले वो आपको आर वन फाइव वर्जन फाइव में देखने को मिलेगा। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा चांसेस है कि कंपनी वही सेम टी एफ टी यूज़ करे जो कि अभी आर वन फाइव एम सीरीज़ में ये लोग यूज़ करते हैं। तो वही same T F T display company इस बाइक में देने वाली, ये भी एक नया अपडेट जो है आपको इस बाइक पे देखने को मिलेगा। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो वो होने वाला है दोस्तों इस बाइक के इंडिकेटर्स में। अभी आपको आर वन फाइव वर्जन फोर में जो है इंडिकेटर जो है एल ई डी नहीं मिलते, लेकिन आप लोगों को मैं क्लियर कर दूं कि आर वन फाइव जब वर्जन फाइव आएगी तो हंड्रेड एंड टेन परसेंट दोस्तों इस बाइक में आपको जो एल ई डी इंडिकेटर है वो भी दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिलने वाला है, जो कि इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। तो ये भी जो नया अपडेट है दोस्तों इस बाइक में होगा। बात करें इसके नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो वो होने वाला है दोस्तों इस बाइक की टेल लाइट में। आपको बता दोस्तों R N five version three and version four की अगर आप नोटिस करें तो टेल लाइट बिल्कुल सेम है, जो कि यार मुझे ना मतलब एक माइनस पॉइंट लगता है कि भाई कंपनी ने चेंज नहीं किया नया अपडेट लाके। सो आपको बता दूं इस बार ऐसा नहीं होने वाला, कंपनी 110% वर्जन 5 में जो टेल लाइट है वो भी चेंज करने वाली है। अब हालांकि वो डिज़ाइन आने के बाद पता चलेगा दोस्तों कैसा होने वाला है, क्या होने वाला है, एकदम परफेक्ट डिज़ाइन, बट जो भी टेल लाइट है कंपनी इस बार चेंज करने वाली है। नेक्स्ट अपडेट होने वाला है दोस्तों इस बाइक में, वो होने वाला है दोस्तों इस बाइक के ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन में। आपको मैं बताना चाहूँगा इस बाइक में दोस्तों फाइनली अब आपको नए ग्राफिक एंड जो नया कलर ऑप्शन है वो भी दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिलेंगे। अब ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन कैसे होने वाले वो आने के बाद पता चलेगा, बट आई होप कंपनी जो भी है ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन इस बाइक में ऑफर करे, अच्छे ग्राफिक एंड अच्छे कलर ऑप्शन हो, ताकि दोस्तों इंडियन मार्केट में उसे पसंद किया जाए। तो ये भी एक नया अपडेट दोस्तों आपको इस बाइक में मिलने वाला है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो वो होने वाला है दोस्तों ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन के बाद इसके इंजन में। देखिए कंपनी इसके इंजन में भी कुछ अपडेट ला सकती है, मतलब इंजन थोड़ा इंप्रूवमेंट किया जा सकता है, रीट्यूनिंग की जा सकती है, इंजन को थोड़ा स्मूथनेस बनाने की कोशिश की जा सकती है, पावर बढ़ाने की कोशिश की जा सकती है। कुछ छोटे मोटे अपडेट आपको इंजन में भी इसके अपडेट में देखने को मिलेंगे। तो ये भी एक जो नया अपडेट है दोस्तों इस बाइक में होने वाला है। नेक्स्ट अपडेट होने वाला है दोस्तों इस बाइक के ब्रेकिंग में। आपको बता दोस्तों इस बाइक में आपको स्पेशल फीचर में अभी भी आपको dual channel anti lock braking system देखने को मिलता है, बट दोस्तों आप लोगों को बता दूं डुअल चैनल एबीएस के साथ में कंपनी इसमें थोड़े इंप्रूवमेंट लाएगी। वो इंप्रूवमेंट दो टाइप का हो सकता है। पहला इंप्रूवमेंट हो सकता है कि कंपनी इस बाइक में जो है नई वाली डिस्क प्लेट यूज करे जिसका साइज बड़ा हो, या फिर दूसरा अपडेट हो सकता है कि कंपनी यहाँ पे अभी टू पिस्टन आता है कैलिपर तो फोर पिस्टन कैलिपर दे दे। तो ये भी एक जो अपडेट है दोस्तों इस बाइक में होने वाला है, ये भी कंपनी अपडेट लाने वाली है। और आई थिंक दोस्तों ये एक अपडेट इस बाइक पे जल्दी आना भी चाहिए, ब्रेकिंग इंप्रूवमेंट होना चाहिए। नेक्स्ट अपडेट होने वाला है इस बाइक के सस्पेंशन में। देखिए अभी आर वन फाइव में देखा जाए तो आपको सारे फीचर मिलते हैं एक फीचर के अलावा, और वो है दोस्तों इस बाइक के सस्पेंशन। सस्पेंशन मतलब यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलते हैं, बट इसमें आपको फ्रंट वाले एडजस्टेबल सस्पेंशन नहीं मिलते। और अभी एडजस्टेबल सस्पेंशन का ट्रेंड भी इंडियन मार्केट में चल ही रहा है, केटीएम ने अपनी 250 में भी दे दिया है। तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि नई वाली अपनी जो सॉरी 250 में नहीं आया, केटीएम की 390 में आया, लेकिन अब बहुत ज़्यादा चांसेस है दोस्तों कि आर वन फाइव अपनी आर एन मतलब यामा अपनी आर वन फाइव सीरीज में भी ये चीज़ यूज़ कर सकती है। आर वन फाइव और एम टी फिफ्टीन में आपको ये चीज़ें सबसे पहले देखने को मिलेगी। ये भी एक नया अपडेट दोस्तों इस बाइक में होने वाला है। लॉन्च डेट के बारे में बात करूँ दोस्तों तो आपको मैं क्लियर कर दूँ इस बाइक का जो अपडेट है मतलब लॉन्च डेट, मुझे लगता है कि ये इस साल के एंड में ज़रूर लॉन्च होने वाली है। और प्राइस इसका मान के चलिए अराउंड फाइव थाउजेंड रुपीज़ के आसपास का बढ़ सकता है R one five V four के कंपेयर में। बाकी कौन कौन इसका वेट कर रहा है भाई नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।